हेलो दोस्तों, मैं दीपक कुमार और आप देख रहे हैं oye Pandeyji. दोस्तों, आज मैं आपसे एक बहुत ही बेहतरीन Blogger Template के बारे में बात करने वाला हूं और Custom Template को ब्लॉगर के न्यू इंटरफेस के अंदर कैसे Upload किया जाए उसका प्रोसेस भी आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, आज के जिस Blogger Template के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूं उसका नाम है Chicmag। हालांकि एक फैशन ब्लॉग का टेम्पलेट है, लेकिन अगर आप इसका डिज़ाइन देखेंगे तो ये काफ़ी क्लीन है और इसे आप किसी भी नीच के ब्लॉग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। खास करके इसका जो हेडर सेक्शन है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और यहाँ आप जो मेनू देख रहे हैं, जैसे ही मैं मेनू पर अपना कर्सर ले जाता हूँ तो लेटेस्ट पोस्ट कुछ इस तरह से ओपन होता है और साथ ही इसमें कलर चेंज का इफेक्ट भी देखने को मिलता है। ठीक मेनू के साइड में आपको सोशल फॉलो बटन और सर्च बार का भी ऑप्शन मिलता है। अगर इसके साइड बार की बात करें तो यहाँ पर जो रिसेंट पोस्ट और पॉपुलर पोस्ट का विजेट है उसका स्टाइल कुछ प्रीमियम थीम की तरह लग रहा है। उसी तरह से अगर मैं यहाँ पे किसी पोस्ट को ओपन करूँ तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। नीचे आपको सोशल शेयर बटन मिल जाते हैं और उसके नीचे आज जो रिलेटेड पोस्ट के विजेट है वो भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, मुझे ये टेम्पलेट काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, इसलिए मैं अपने ब्लॉग the Hindi dot net के अंदर इसी टेम्पलेट का इस्तेमाल करने वाला हूँ। मैंने ऑलरेडी इस टेम्पलेट को डाउनलोड कर लिया है। यदि आप भी इस टेम्पलेट का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैं दे दूंगा। इस टेम्पलेट को अपने ब्लॉगर के अंदर Install करने के लिए सबसे पहले आपने टेम्पलेट का जो जिप फाइल डाउनलोड किया है उसे आप एक्सट्रैक्ट कर लें। एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक एक्सएमएल फाइल मिलेगा, वही इंपॉर्टेंट है जिसे आपको ब्लॉगर के अंदर Upload करना है। अब आपको अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड के अंदर जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो थीम का सेक्शन मिल रहा है उस पर क्लिक करें। अब यहाँ पे आपको जो कस्टमाइज का बटन दिख रहा है उसके राइट साइड में जो ड्रॉप डाउन का एरो है उस पर क्लिक करें। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, यहाँ से रिस्टोर को सिलेक्ट करें। अब आपको यहाँ पे Upload पर क्लिक करना है और अपने कंप्यूटर से आपने जो एक्सएमएल फाइल को एक्सट्रैक्ट किया था उसे सिलेक्ट करके आप ओपन पर क्लिक कर दें। अब दोस्तों हमारा जो टेम्पलेट है वो Install हो चुका है। मैं अपने ब्लॉग को रिफ्रेश करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे ब्लॉग के अंदर चेंजेस हो चुका है, लेकिन इसमें कोई कंटेंट ना होने की वजह से ये अभी ब्लैंक शो कर रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये टेम्पलेट आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपका ब्लॉगिंग से जुड़े कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो दोस्तों फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।